जो इंसान ये समझता है कि अल्लाः जो करता है वो हमारे लिए बहतर होता है वो कमाल का इमान रखता है नामुम्किन भी मुम्किन हो जाता है जब कोई हाथ उठा कर अल्लाः ताला से मांगता है जब आप किसी पर अहसान करे तो उसको छुपा कर रखे और जब आपके साथ कोई अहसान करे तो उसको जाहिर करे सिंदगी की सबसे बड़ी काम्याबी वह है जब आप खुद को कबूल कर लेते हैं मुहबबत ऐसी अच्छी है कि बदल देती है तेरी जिन्दगी को लेकिन बदलने वाला कोई नहीं बनता दोस्ती का सफर वक्त के गुजारने से नहीं बलकि दिल के करीबी होने से बढ़ता है हमेशा उन्मीद रखो क्यूंकि रात की सिहाई के बाद सवेरा तलवा होती है सिंदगी की एहमियत तब मालूम होती है जब आप किसी को खो देते हो ना के दिन की तारीकी में मुश्किल एक चीज है जो काम्याबी को और बड़ा देती है ऐसी खुशी से बचो जो दूसरों को दुख दे कर हासल हो कुछ बातों का जवाब सिर्फ खामोशी होती है और खामोशी बहुत बहतरीन जवाब है गुस्सा एक भड़कती हुई आग है जो पी गया उसने आग बुझा दी और जो जबत ना कर सका वह उसमें जल गया गहरी बाते समझने के लिए गहरा होना पड़ता है और गहरा होने के लिए गहरी चोटे खाने पड़ती है डौलत की असल खुबी यह है कि वो इंसान के पास हमेशा नहीं रहती और अगर रह जाए तो इंसान नहीं रहता अकल मंद बनना छोड़ दो बहुत कुछ सीख जाओगे बुरा आदमी किसी के लिए भी अपने दिल में इज़्जत नहीं रखता क्यूंकि वो हर किसी को अपने जैसा समझता है जल्दबाजी हिमाकत है और यह इंसान की बत्तर इन कमजोरी है गुस्सा हमेशा बेवकुफी से शुरू होता है और शर्मिंदगी पर खत्म हो जाता है मुलाजम से राज कहना उसे मुलाजम से मालिक बना लेना है अपने आपको इज़्जत दोगे तो दूसरे आपका आहत्राम करेंगे कदर करनी है तो जिन्दगी में करो चेहरे से कफन उठाते वक्त तो नफरत करने वाले भी रो पड़ते हैं जो ना काबिल बरदाश्ट हो उसे बरदाश्ट करना हकीकी बरदाश्ट है अगर रास्ता खुबसूरत है तो मालूम करो कि किस मन्जिल को जाता है लेकिन अगर मन्जिल खुबसूरत हो तो रास्ते की परवाना करो तुम रोजी की तलाश में निखलोगे और रोजी तुम्हारी तलाश में और शक्स कभी नहीं हारता जो यखी अपने खुदा पे रखता हो और तवकल खुद पे इल्मे कैसी तलवार है जिसका वार अमल है और घाव जीनात मुस्कुराने वाले लोग हमेशा मुस्कुराते हैं चाहे वो वक्त अच्छा हो या बुरा घलता हुआ सूरज बताता है हमारी जिन्दगी का साफर इज़त हमेशा उन लोगों को हासिल होती है जो दूसरों की इज़त करते हैं महनत काम्याबी की कुझी है इल्म अच्छा दोस्त है जो अच्छे और बुरे वक्त दोनों में साथ नहीं छूडता मेरी लाखों बुराईयों को जानते हुए भी मुझसे इतनी मुहबबत करने वाला सिर्फ मेरा अल्ला है जिसने सुख में शुक्र अदा किया उसने दुख में रब को बहुत करीब पाया मैं तेरी रह्मत से मायूस नहीं हूँ या अल्ला बस मुझे हर आजमाईश में काम्याबी अता फर्मा दे जिसने सुख में दुक्र अजरी वाला शुक्र अजरी ऑल्ला है